हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि आप सभी की परीक्षा की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी, क्योंकि आने वाले संडे को आपका एग्ज़ाम है। इस छोटी सी वीडियो में लगभग मैंने 10 ऐसे पॉइंट बनाए हैं जो कि आपके परीक्षा के समय ध्यान में रखने वाले हैं, जिनको ध्यान में रखकर आप अपनी परीक्षा की तैयारी सही प्रकार से परीक्षा दे पाओगे। नंबर एक, परीक्षा सेंटर की जानकारी अपने किसी परिचित से पहले ही कर ले कि वह रेलवे स्टेशन या बस स्टैंड से कितनी दूरी पर है और वहाँ पर ऑटो रिक्शा इत्यादि से पहुँचने में कितना समय लगेगा। दूसरा, परीक्षा केंद्र पर परीक्षा के समय से कम से कम एक घंटा पहले पहुँचना अनिवार्य है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन के प्रोटोकॉल को ध्यान में रखा जाएगा, जिससे कि उसमें थोड़ी देरी लग सकती है। परीक्षा केंद्र पर केवल आप अपना एडमिट कार्ड, एक आईडी प्रूफ जिस पर आपका फ़ोटो लगा हो, पहचान पत्र या अन्य पैन कार्ड, काला नीला पेन, बॉल पेन होना चाहिए, पानी की बोतल और अपना मास्क अवश्य ले जाए। अन्य कोई सामग्री जैसे घड़ी, चैन, मोबाइल या अन्य कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान बिल्कुल न लेकर जाए। परीक्षा प्रारंभ होने से 20 मिनट पहले आपको ओएमआर सीट दे दी जाती है, जो कि तीन प्रतियों में होती है, जुड़ी हुई होगी। उसमें आपको ध्यान रखना है और ठंडे दिमाग से काले पेन से उस ओएमआर सीट पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर, जन्मतिथि, कैटेगरी, परीक्षा केंद्र का कोड नंबर, जो डिटेल मांगी गई है वो ध्यानपूर्वक काले पेन से भरे और उसको गोला भी करे। कतई भी जल्दबाजी ना करे, क्योंकि प्रायः देखने में ये आया है कि बहुत सारी महिलाएँ ओएमआर सीट को भरते समय, अपनी डिटेल भरते समय ही गलती कर देती है, जिससे कि उसका आवेदन प्रक्रिया जो है स्वतः ही नष्ट हो जाती है। परीक्षा शुरू होते ही आपको प्रश्न पुस्तिका दे दी जाएगी, जो कि ए बी सी डी अलग अलग चार भागों में होती है, और जब आपको वह दे दी जाएगी तो आप सबसे पहले उसमें से उसका सेट देखकर अपनी ओ एम आर सीट पर लिख दे और उसको गोला भी कर दे। यह बहुत ही महत्वपूर्ण है ओ एम आर सीट को भरना, इसमें आप कतई भी जल्दबाजी ना करें। छठा, अब आपको ध्यानपूर्वक सभी प्रश्नों को पढ़ना शुरू करना है। नंबर एक, प्रश्न को पढ़ना शुरू करें और ध्यानपूर्वक पढ़े, जल्दीबाजी कतई ना करें। प्रश्नों को हिंदी और अंग्रेजी, हाँ दोस्तों यह ध्यान रखिए, प्रश्नों को हिंदी और अंग्रेजी दोनों में पढ़े। हो सकता है कई ऐसे शब्द, कई ऐसे वर्ड होते हैं जिनको कि हम इंग्लिश में जानते हैं और हिंदी में नहीं जानते, इसलिए उनको हिंदी और अंग्रेजी दोनों में पढ़ना है। इसी प्रकार दूसरा, तीसरा सभी प्रश्न को पढ़ते हुए और केवल अपनी प्रश्न पुस्तिका में ही छोटे-छोटे से निशान लगा ले। बार-बार आप जो है ओ एम आर सीट पर ना जाए कि पहले आपने एक क्वेश्चन को कर दिया और फिर ओ एम आर सीट पे गोला लगाने लगे, फिर दूसरा किया, फिर ओ एम आर सीट पे गोला लगाने लगे, तो ऐसा आप कतई ना करें। पहले आप अपनी प्रश्न पुस्तिका में ही सभी प्रश्नों को पढ़कर और उसमें जो सही ऑप्शन है उस पर एक छोटा सा निशान लगा ले और फिर बाद में उनको गोला कर दे।
जिस प्रश्न का उत्तर देने में आप समर्थ है और पहली बार में ही समझ में आ रहा है कि उसके ऑप्शन का ये उत्तर सही है, उसका ही उत्तर दे। अन्य दूसरा गलत उत्तर मत दे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इसमें निगेटिव मार्किंग है और अगर आपने चार सवालों के उत्तर गलत दे दिए तो आपका एक नंबर अपने आप ख़त्म हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो आपको जो प्रश्न सही लग रहा है, जिस प्रश्न का उत्तर आपको सही लग रहा है, उसी का दे। मैं आपको दोबारा बताना चाहूँगा कि प्रश्नों को हिंदी और अंग्रेजी दोनों में अवश्य पढ़े, क्योंकि कुछ शब्द ऐसे होते हैं दोस्तों जो कि हमें केवल अंग्रेजी में ही जानते हैं, हिंदी में बिल्कुल नहीं जानते, इसलिए दोनों में पढ़ना ज़रूरी है और सही प्रश्नों का उत्तर दे। नोवा, परीक्षा समाप्त होने के बाद आपको निर्देशित किया जाएगा कि आप ओएमआर सीट से तीसरी कॉपी अलग कर ले, जो कि आपके लिए है। आप उसे अपने साथ ला सकते हैं और कुछ समय बाद जब आंसर की आती है तो उससे आप अपने आंसरों का सही मिलान कर सकते हैं। ध्यान रहे कि इसमें निगेटिव मार्किंग है, इसलिए सभी प्रश्नों पर गोला ना करें। प्राय देखने में ये आता है कि जब आप पूरा क्वेश्चन पेपर सोल्व कर देते हो, उसके बाद जो क्वेश्चन कर देता रह जाते हैं तो उन पे बाद में गोला कराते हो कि इसका दूसरा होगा, किसी का तीसरा होगा, कोई चौथा होगा, तो ऐसा कदापि ना करें। ये ध्यान रखें, निगेटिव मार्किंग है। आशा करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट करके बताएँ। और हाँ, जो भी प्रश्न आपके परीक्षा में आएंगे तो प्लीज़ आप उनको कमेंट करके मुझे बताइएगा, ताकि मैं उनके सही आंसरों का उत्तर दे सकूँ। आपकी परीक्षा अच्छी हो, इसी आशा के साथ धन्यवाद। जी।